नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। 21 सितंबर बुधवार, पितृपक्ष महाएकादशी, तुलसी का पत्ता चुपचाप रख दें इस जगह पर, आपकी सात पुश्ते रुपए पैसों में करेगी राज। दोस्तों, अश्विनी माह के कृष्ण पक्ष में पितृपक्ष में पड़ने वाली एकादशी को सबसे महत्वपूर्ण एकादशी मानी जाती है और इसको इंदिरा एकादशी कहते हैं। साथ ही इसे महा एकादशी क्योंकि यह पितृपक्ष में पड़ती है। इस दिन व्रत रखने से सात पीढ़ियों तक के जो पूर्वज हैं उनको मोक्ष की प्राप्ति होती है। और इंदिरा एकादशी का व्रत इस बार 21 सितंबर दिन बुधवार को रखा जाएगा। लेकिन इस व्रत में कुछ खास नियमों का पालन भी होता है, उन्हें जरूर करें, क्योंकि इन दिनों पितृपक्ष चल रहे होते हैं तो आपको सूर्योदय से पहले उठ जाना है और सात्विक यानी कि कार्य करना है और साथ ही साथ मन में सकारात्मक विचार लाना है। वैसे अश्विनी माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को पितृपक्ष महा एकादशी भी कहते हैं। पितृपक्ष एकादशी का अगर आप व्रत रखते हैं तो आपके पूर्वजों को वैकुंठ की प्राप्ति होती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस व्रत को आप नियम से करें क्योंकि ये नियम थोड़े कठिन भी हैं। अगर भूल से भी गलती हो जाती है तो व्रत का पुण्य फल नहीं मिलता। तो इस बार जो ये बुधवार को व्रत रखा जाएगा 21 सितंबर को, और पारण का जो समय रहेगा यानी पारण करने का जो दिन रहेगा वो अगले दिन यानी कि 22 सितंबर दिन गुरुवार को आप सूर्योदय से लेकर सुबह साढ़े आठ बजे के बीच आप पारण कर सकते हैं। दोस्तों, इस दिन सूर्योदय से पहले उठें और नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान ध्यान करके भगवान विष्णु जी की पूजा जरूर करें। पितृपक्ष की एकादशी को अपने पितृदेवों को तर्पण करें, श्राद्ध करें। आप इस दिन गरीबों को भोजन कराएं। संभव हो तो सूर्यास्त के बाद आप कुछ मत खाइएगा और गाय, कुत्ते, कौवों को भोजन जरूर निकालें इस दिन और उन्हें खाने के लिए दें, क्योंकि इन दिनों के रूप में पितृदेव इन्हीं रूप में सबसे ज़्यादा होते हैं और आपके पितृदेवों की कृपा भी बरसती है। अब आइए जानते कि इस दिन तुलसी के एक पत्ते का उपाय कैसे करें दोस्तों, ताकि आपके जीवन की सारी परेशानी ही खत्म हो जाए। दोस्तों, एकादशी भगवान विष्णु जी को समर्पित है, साथ ही माता लक्ष्मी जी को भी समर्पित है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। साथ ही व्रत करने का संकल्प लें। सबसे पहले आप सूर्योदय से पहले नहा धोकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर फिर पूजा स्थान को साफ सफाई करें और भगवान विष्णु जी के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं। फिर आप बैठकर उन्हें पीले पुष्प, पीले फल, पीले वस्त्र अर्पित करें। माता लक्ष्मी को लाल पुष्प, लाल वस्त्र, लाल फल अर्पित अर्पित करें और फिर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करें।
फिर इस मंत्र को जाप करने के बाद आप भगवान को तुलसी दल ज़रूर चढ़ाएँ, क्योंकि बगैर तुलसी के पत्ते अर्पित किए भगवान विष्णु स्वीकार पूजा नहीं करते, इसलिए उन्हें और तब तक वो तृप्त भी नहीं होते हैं, इसलिए तुलसी के पत्ते ज़रूर चढ़ाएँ। और दोस्तों, फिर इसके बाद आप एक छोटा सा तुलसी के पत्ते का उपाय ज़रूर करें। अगर आप तुलसी के पत्ते का उपाय करते हैं तो जीवन के समस्त परेशानियों से, कष्टों से मुक्ति मिलेगी और आपकी सात पीढ़ियों तक रुपए पैसों में करेगी राज। दोस्तों, आपको अगर धन की कमी है, व्यापार में परेशानी, नौकरी में परेशानी है तो आपको क्या करना है? आपको भगवान विष्णु जी के पास दो तुलसी के पत्ते रख देने हैं। एक तुलसी का पत्ता भगवान विष्णु जी के पास और एक तुलसी का पत्ता माता लक्ष्मी के पास रख दें। एक तुलसी के पत्ते में आप अपने नाम का पहला अक्षर लिख दें, भगवान विष्णु जी के पत्ते में जो आपने उनके चरणों के पास रखा है, और एक तुलसी के पत्ते में जो आपने माता लक्ष्मी के पास रखा है उसमें आप लिख दें श्रीम। फिर आप इन दोनों पत्ते को यानी कि काफ़ी देर तक रहने दें, घंटा दो घंटा, इसके बाद उठाकर आप इस तुलसी के पत्ते को ले जाकर अपने धन के स्थान पर रख दें। आपके घर में आने वाली कई पीढ़ियों तक धन की कमी महसूस नहीं होगी। धन से भरी रहेगी हमेशा आपकी तिजोरी और आपके घर से गरीबी कोसों दूर चली जाएगी। दोस्तों, जो इस दिन आप तुलसी यानी अर्पित करेंगे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को, वो एक दिव्य तुलसी का पत्ता हो जाएगा और ये आपके धन को बढ़ाएगा, व्यापार को बढ़ाएगा। अगर व्यापार अच्छे से नहीं चलता तो आप तुलसी का पत्ता ले लीजिए और भगवान विष्णु जी के चरणों के पास रख दें, माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें। फिर आप इसी तुलसी के पत्ते को ले जाकर अपने व्यापार के गले के स्थान पर रख दें तो आपका व्यापार तेज़ी से चलेगा और आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, बड़ी बड़ी कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होती नजर आएगी। अगर जीवन में आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ में परेशानी हो रही है तो तुलसी के पत्ता आप इस दिन ले लें और तुलसी के पत्ते के साथ साथ एक रुपये का सिक्का ले लें और आप एक पीले कपड़े में बांधकर भगवान विष्णु के चरणों के पास रख दें और एक दीपक जलाएं, तीन बार परिक्रमा करें और फिर इस तुलसी के पत्ते को ले जाकर आप अपने धन के स्थान पर रख दें तो धन की तिजोरी हमेशा भरी रहेगी। दोस्तों, तुलसी का पूजा इस दिन जरूर करें, तुलसी का पूजा करें और साथ ही साथ तुलसी का पत्ता भगवान विष्णु जी को अर्पित करें, तुलसी का दल अर्पित करें, क्योंकि बगैर तुलसी के पत्ते का वो भोग स्वीकार नहीं करते हैं। तो तुलसी के पत्ते का ये चमत्कारिक उपाय जरूर करिएगा। आप इस दिन अगर तुलसी के पत्ता नहीं तोड़ सकते तो आप अगर तुलसी के नीचे जो पत्ते पड़े हुए हैं उन्हें आप ले लें और उसे अच्छी तरह से गंगा जल से धो लें। फिर इसके बाद क्या करें कि आप तुलसी के पत्ते को आप भगवान विष्णु जी के चरणों के पास रख दें और फिर आप रात जब सोने जाते हैं तो अपने उसी तुलसी के पत्ते को तकिए के नीचे रख दें, सो जाइए और अगले दिन इस तुलसी के पत्ते का सेवन कर लें तो आपके जीवन में चली आ रही सारी निगेटिविटी दूर होगी और जो भी बीमारियां वगैरह या फिर परेशानियां हैं।
वो दूर होगी। ये अद्भुत यानी कि तुलसी का पत्ता हो जाता है। एक छोटा सा उपाय और करें तुलसी के पत्ते का एकादशी के दिन, क्योंकि एकादशी है, यानी कि ये महा एकादशी जो पितृपक्ष में पड़ने वाली ये महा एकादशी के दिन आप तुलसी का पत्ता ले लें और आप अपने दाहिने हाथ में ले लें। अब भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के पास बैठकर आप भगवान से प्रार्थना करें धन संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए। फिर आप यानी कि वहाँ पर जो दीपक जल रहा है उस दीपक से आप तीन बार उल्टे बार के और फिर अपने सर से तीन बार उल्टे घुमाकर और फिर भगवान विष्णु जी के चरणों के पास रख दें, माता लक्ष्मी के पास फिर चरणों में रख दें, फिर इसे उठाकर अपने धन के स्थान पर रख दें, धन की कमी कभी नहीं होगी, कई पीढ़ियों तक धन आता रहेगा। तो इस प्रकार से तुलसी के पत्ते का उपाय जरूर करें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।